नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत हैं यूटूब चेनल मंडी भाव और आज में में दिनेश चन पाटितार और दोस्तों एप्यम सी मार्केट यार बांदिबालिया मेसूर के आज के लसुन प्याज और आलुक के भाव की पूरी रिपोर्ट देखेंगे दोस्तों चेनल पर आप पहले बार आएं तो चेनल को जरूर सस्क्राइब कर दें और बेल आइकन को आल पर प्रेस कर दें जिससे कि हम जो भी वीडियो अप्लोड करते हैं तो सबसे पहले उसका नोटिपीशन आप तक पहुँच जाए तो दोस्तों चलिए जानते हैं सबसे पहले प्याज के बारे में प्याज की गुंतिस गाड़ी आवक रही हैं एक वदो लोट दोजार दोसु रुपे प्रतिक इन्टल विका है गरवा डालर प्याज 2 जार से दोसु रुपे प्रतिक इन्टल विका है गरवान बाद बिक ओनियन प्याज जैने वह inconsistent से लगा करके 2,000 रुपए प्रतिक इंटल विका है नाशिक का बेस्ट प्याज है 1900 से लगा करके 2000 रुपए प्रतिक इंटल विका है मुक्ल प्याज की बात करें तो 1800 से 1900 रुपए प्रतिक इंटल विका है मीडियम प्याज 1600 से 1700 रुपए प्रतिक इंटल विका है गोल्टा प्याज की बात करें एग अजार उपए प्रतिक इंटल तक बिका हैं। इसके साथ ये आलू की बात करें दोस्तों, तो आलू की साथ गाड़ी की आवक देखने को मिली हैं, लोकल आलू 1400 से 1500 रुपए प्रतिक इंटल तक बिका हैं। और आगरा का आलू हैं, वो 1450 से लगा करके, पंद्रा सो रुपए प्रतिक इंटल बिका हैं। इसके साथ ही दोस्तों, बांधिपलिया मेसूर में जो एपेमसी मार्केट हैं, तो लसुन की आवक की बात करें तो तीन गाड़ी रही हैं। देशी सुपर फुल गोला लसुन 9500 से 10,000 रुपए प्रतिक इंटल बिका हैं। और लड़ु लसुन 5,500 से 6,500 रुपए प्रतिक इंटल बिका हैं। मीडियम एवरेज लेशन है 4,500 से 5,500 रुपए प्रतिक इंटल विकाएं, मीडियम छहरी लेशून 3,500 से 4,500 रुपए विकाएं, हल्का छहरी लेशून 2,500 से 3,500 रुपए प्रतिक इंटल तब विकाएं। तो लसुन में बाजार आज थोड़ा वो तेज देखने को मिला हैं दोस्तों मेसूर में बांधी पुलिया में इसकी साथ ही वहाँ पर जो उटी लसुन है उस कवाओ भी देख लेते हैं सुपर विई आईफी क्वालिटी का जो उटी लसुन है वह 11,000 से 14,000 रुपे प्रतिक इंटल विका हैं एवरेज माल की बात करें तो 5500 से 7000 रुपे प्रतिक इंटल विका हैं फूट कली मिक्स माल हैं 4500 से 5500 रुपे प्रतिक इंटल विका हैं तो दोस्तों यह थे लशून प्याज और आलुक के बाव की रिपोर्ट अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को जादा से जादा सस्क्राइब करें जिससे कि हम इस प्रकार के वीडियो आप तक लगातार पहुचाते रहें और दोस्तों चैनल पर जरूर सस्क्राइब कर लें